मुझा नमस्कार आप देख रहे हैं रीवदर्शन मैं जिशान जावेद आपके साथ तियारेस कालेज जाच के लिए साशन द्वारा गठित तीन सदस्य दल पहुचा जाच दल को कोई दस्तावेज उपलब नहीं कराए गए जाच दल पेरंग लोटा देखिए रीवदर्शन की एक खास रिपोर्ट तियारेस कालेज के पूर प्राचार द्वारा की गई अनिमित्ता को लेकर साशन द्वारा गठित तीन सदस्य दल रीवदर्शन पहुचा तो जरूर लेकिन उसे कोई भी काज़त नहीं है वापस लौटा बेरंग जी हाँ टियारेस कालेज के पूर प्राचार राम लला शुकला अपने रसूख के चलते भाजपा सरकार में प्रदेश के सबसे वड़े महाविध्याले में से रीवा के टियारेस कालेज के प्राचार पत्पत काबिज रहे उनके दबदवे का अंदाजा इसी बात से होता है उनके चलते टियारेस कालेज को कभी भी पूर कालिन प्राचार नहीं मिल पाया हमेशा यहां पर प्रभारियों कहीं कब ज़रा है पूर प्राचार वर्तमान में यहां पर नियंतरक के पत्पत काबिज हैं भात्पा सरकार के जाते उनके दिन खराब हो गए कालेज के चात ने उनके खिलाब ऐसी ऐसी एक कहत रीवा के सिविल लाइन थाने में मुकदमा दर्श कराया तभी से पूर प्राभारी प्राचार राम लला शुकला छुट्टिया विताने कहीं चले गए हैं पूर प्राभारी प्राचार के कालिकाल के दौरान करोणो रुपए के कामकाच कालेज में हुए हैं पचास के उपर भरतियां हुई आईए बात करते हैं विनोस शर्मा से तब से ले करके जूपी भाजपा के सरकार भी錢 कोई भी चीजय है थी जाजदल बने भी पार पहली बार भी क्लप पहली वार इस सरकार में जाजदल बना जाजदल आपको बता दें चार कहने पहले बन गया और आज आप खुद देख रहे हो, मुझे कहने में कोई दिक्कत नहीं है कि बड़े फार्मेंटी तोर पे जहाँ सुद्दल के दिकारी लोग आए है और आज ही चले जाएगी आपके सामने मैंने बोला कि यहाँ इतना बड़ा है कम चार पांक दिन आपको रहना पड़ेगा बहुत सारी करोडों को फरस्टा चार हुआ है नियुक्तियां वैज हुई है रिजर्ट सीट गरत तरीके से बनाए गई है और जो प्रे विक्रे हैं जो यहाँ ठेकेदारी अपने चहते लोगों पर दी गई है कहीं पेपरों में ने रिकार करके उन सब चीजों के एक लंबा लेखा जोका है वो मैंने इसके लिए सवाल उखाया था अब मुझे पूरा भरोसा है कि जाच अच्छे से होगी और नहीं तो जो जाच जले दुकारी हैं उनकी भी जाच होगी देखे अभी तो आज वो आए हैं खाना पूर्टी करके जाने वाले थे मुझे पता चला मुझे नों बताया तक ही मुझे कहीं से पता चला अपने सूतरों के दौरा मैंने उनको फोन लगाया वो बोले कि आप साथे पांक बुझे आओ मैं उनके पास गया उनके से पूंचा बहुत सारे चीजों में अस्मार्थ हैं उनके पास कोई रिकाद ही नहीं है जहां बात करो उ ने उनको बोला कि आप सासर की मदद लो कस्पी और कलेक्सर कि ये करोनों का वश्टाचार इस कालेज ने हुआ है ये हमारे वीवा की माटी का अस्मिता का सवाल है ये पूरे बिंद का एक माना जाना कालेज है मध्य प्देश में ये पहला ऐसा कालेज है यहां सीजी के नाम पैसा लिया जाता है पूरे आप उनसे सब से पूछिए कहीं प्रचार आज तक गोपनी कक्ष में प्रवेश नहीं कर पाए आई ये जानते हैं प्रचार और जांच दल का क्या कहना है इसी के चलते प्रदेश की कमनलाथ सरकार ने तीन सदस्ती जांच दल कठित किया है यह जांच दल रिवा तो पहुंचा टियारेस कालेज भी पहुंचा लेकिन उसने किसी भी तरीके की भी जांच करना मुनासिब नहीं समझा अब इसको पूर प्रभारी प्राचार राम लला की दबांगई कहें या फिर कुछ और यह आपको तै करना है हमें तो केवल यह मालूम है तीन सदस्ती दल टियारेस कालेज पहुंचा और खाली हाथ लग दिया रीवा दर्शन के टीम ने जाजदल के प्रभारी से बात की आईए आपको सुनाते हैं प्रभारी निक्ता पुछ का अब देश रासन के आदेश से अभी तीन सदस्य जाजदल पजित किया गया है इसमें प्राचार मॉडल साइंस पॉरेट जीवा अग्रणी महावद्यारे प्राचार दोगनपूर और बेवोपाल से विशे इस्प्रटर में सद्धिकारी के लुपने राकार उपस्देश और अभी जाज के जो बिंजू है तो यहां आकर बहुत लड़ाती और ज्यादा जाज को सकती है उसमें तीन सदस्यों क्या लावा और भी सदस्य भना चाहिए त्योंकि जो मुद्धे बताएगा है उनमें और धीक बारेकिया निकल सकती है तो ऐसी स्थिति में जाज जैसे विश्वरत जाज होगी है उसकी कराई के जो मामले आये हैं परिक्षाओ में गर जाज दलके प्रभारी को अभी आप ने सुना उन्हों लूग जाज दलके प्रभारी को अभी आपने सुना है उन्हों और जाज करेंगे वही कालेज के वर्तमान प्राचार ने भी माना है, सासन द्वारा कठित जाज दल आया हुआ है, वह जो भी कालेज मांगेगा, हम उसे उपलब्ध कराएंगे. आपको किस तरह से सहयोग मिला है और क्या दस्तावेज आपको सपूर्ट किये गए जो और कौन सा उकक्ष है जिसकी बात की जा रही कि आपको नहीं जाने दी गया गया है, वही जो दस्तावेज लिखित रूप में मांगे जाएंगे, जो हमारे पास प्लब्ध होगा, उसको ह प्लब्ध होगा, उनके अब आस समा प्लब्ध होगा है. यह है रसूप पूर्व प्रभारी प्रचार राम ललका, जितना दबदबा भाजपा साशन में था, उससे कही ज्यादा साबीत हो रहा कांग्रेस के जमाने में. एक बार फिर जाज दल, खाली हाथ लोटा. शिकायत करता कांग्रेस के पार्शक विनोज सुक्रा मानते हैं, गोटाला बहुत बड़ा है, बड़े पैमाने पर किया गया है. इसकी जाज के लिए भोपाल तक के फेरे लगा चुके हैं. वह चाते है रिवा का गौरो, विद्या का मंतिर, टियारेस कालेज की शान पर अन बड़ेगे Beet Director, वह चाते हैं, वह जिस कमरे में बैटते हैं, उस कमरे में वर्तमान प्राचार आज सक नहीं आ पाए. जी हां हम बात का रहे हैं, टियारेस कालेज में परिच्छा विवाग के अंदर बने गोपणी कख्ष, इस कक्ष के अंदर वर्तमान प्राचार आज् जाईए वो तब भी गोपनी कक्ष में नहीं जा पाए और आज भी नहीं जा पाए तब भाजपा सरकार्ती राम लला का रसूप सर्चर्टर बोलता पाए इस बारे में हमने शिकायत करता विनोत शर्मा से एक बार फिर बार आई तो इससे बड़ा दुर्भाग क्या होगा पर भी गप्षो नहीं में पाया प्राचार के पास चावी नहीं है मैं यह कहता हूँ कि जब संस्ता स्रीक हो इभी बाहर जाता है उसकी सर्भी कमनों की चावी नहीं एक जगा कर उखे उसका एक लाकर होता हुथ इस लाकर में आप रखो प्रिंस्पल रोम में रखो या तो बहुत जल्दे दो नहीं आये, तो उनके उपर हुजाद बैठा दूगा। अध्यक्स पत्र भी है, जो दूदू दूदू पत्र पर वैसे ले रहे हैं। कितने दुर्भाद की बात है, एक प्राचार अपने कॉलेज के अंदर सभी कमरों में नहीं जा सकता। इसके लिए उसने लाग प्रयास भी किये, लेकिन रसूपदारों का आगे उनकी एक में चलिए। आप खुद सुनिये प्राचार इस बारे में क्या कह रहे हैं। करता हैं, जब पाधनी जाजने वाली बात है, मैंने कभी परयास भी नहीं किया वह अजने किया जानने कि हमकρι बतायागीयाज कि वहां जब झादेट अपना गौपनी काय रहती ही. मैं नुम्हें परास कीरा कि कुंए. वी इसके बाहर कश्य है जब रहन है, जब तभी मुलाकात कशनी हूँ झाल है. हुआ को इसके पत्द की। वही जांजदल को भी जब इस बात से अउगत कराये गया तो उन्होंने भी इसे गंभीर मामला बताया, साथी खैरानी भी जताई। अभी बात्चीत के दोरान एक गंभीर सवाल उभर किया रहा, वर्तमान प्राचार ने कहा कि वो गोपनी कप्ष में आज तक नहीं जाता है। इसको आप किस नजर से देखता है। अभी मैं कुछी में प्राचार निम हो जैसे कि ऐसा कुछ ड़क्स नहीं क्या जो कि यहां पर कुछ जानी सकता, ऐसा तो भर होनी सकता भी माविध्याया है, ऐसा तो यहां पर संभव नहीं है। पर अभी मेरी बाती दूए थी कुछ जिर, कुछ समथ बोल, तब उन्होंने बताया था कि उनके पास में यहां पर रेकॉर्ड अभी उपलग यह नहीं है। तो नेपार अगर अगर उपलग दने हैं चाविया नहीं है तो फिर यह नहीं है तो फिर यह नहीं है, तो फिर पांगला दूबिर है, और कि तो बड़ी यहरा ही सुचान होनी चाहिए। अगर आप पाये हो और यह आपको भी तर चाहस करोगे। वह सब्सक्राइब करता है। यह भी होगा पाले जी मैं आपको तेरी आपनी सीरी सीरी बात वो हर चीज में माहिए। मैं ड़ता है ना हम आपके साथ ख़ड़ा होसी नहीं है। अब देखना दिल्चस्प होगा। प्रदेश के सबसे बड़े कालेजों में से एक रीवा का एतिहासिक ट्यारेस कालेज के पूर प्रभारी प्रचार रामलाला के खिलाफ जो कुछ भी निकल कर आया है या एक बार फिर वो अपने रसूप के चलते बच जाएंगे। या फिर वास्तों में उनके खिलाफ शिकायतों को जान बुच कर परिशान करने के लिए कराया गया है। इस खबर पर हम नजर बना के रखेंगे।